हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है चाइना का एलईडी टीवी, जिसको हमने ओपन करके देखा तो इसका जो पावर सप्लाई है वह पूरी जल गई है। इसका कपलर और इसका मॉसफेट वगैरह सब जल गया है और इसके सेकेंडरी में हो सकता है ओवर वोल्टेज के कारण इसके मदरबोर्ड में भी दिक्कत हो सकता है। तो अभी तो ऐसे बर्निंग देखने से नहीं पता चल रहा है, लेकिन हम आगे वीडियो में आपको बताएंगे कि इसमें क्या-क्या आपको सावधानी बरतनी है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel PREM ELECTRONICS. Subscribe and press bell icon.
तो हमने इसका पावर सप्लाई ओपन कर लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका स्क्रू खोल दिया और सेकंड साइड से हम देख रहे हैं बैक साइड से, तो इसमें जो एसएमडी में ट्रांजिस्टर लगता है वो भी इसका शॉर्ट हो गया है, बर्न हो गया है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है इसका मॉसफेट हाई वोल्टेज के कारण इसका मॉसफेट जल गया है, इसका स्विचिंग आईसी और जो कपलर वगैरह लगा हुआ है सब यहाँ पे बर्न हो गया है। तो इस पावर सप्लाई को हम चाहे तो रिपेयर भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसमें नया ही बोर्ड डाल देंगे। तो इसको हम रिप्लेस कर देंगे, एक यूनिवर्सल सप्लाई आता है उसके थ्योरी, और इसका जो कनेक्टर है यहाँ पे हमने इसको डिस्कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ से यह होके इसके मदरबोर्ड में पावर जाता है। तो यहाँ पे जो हम यूनिवर्सल बोर्ड को यूज करने वाले हैं, यहाँ पे देखते हैं इसका पावर सप्लाई जो कि यहाँ पे सेम आपको इसका एम्पियर है, तो हम इसको उसके स्थान पे यूज कर सकते हैं। तो इसको यूज करने से पहले आपको इसका कनेक्टर जो सेकंड साइड में आपको लगाना है वोल्टेज वाला, उसको आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे हम पावर दिए और इसमें बिना यह कनेक्टर लगाए बिना इसको हम वोल्टेज चेक कर लेंगे, क्योंकि कभी-कभी यहाँ पे हाई वोल्टेज भी दे देता है नया सप्लाई। तो यहाँ पे हम इसमें वोल्टेज चेक किया तो ये बिल्कुल ओके है। और इसका जो कनेक्टर है उसको हम पॉजिटिव को पॉजिटिव के साइड और निगेटिव को निगेटिव के साइड करके हम इसको लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने लगाया तो यहाँ पे देखते हैं 12.3 वोल्ट आ गया है। और इसका जो रेड इंडिकेटर है फिर भी यहाँ पे इंडिकेटर नहीं ग्लो कर रहा है। तो हो सकता है कि वहाँ पे जो पुरानी जो सप्लाई थी उसका जो कपलर था वह बर्न होने के कारण इसमें पावर हाई हो गया होगा सेकंड में। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं आपको, तो यहाँ पे देखते हैं पावर सप्लाई बिल्कुल यहाँ पे आ रहा है, लेकिन इसका जो छोटे वोल्टेज है यानी कि 3.3 वोल्ट 5 वोल्ट यह सब कोई भी यहाँ पे नहीं बन रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे हमको पैनल का जो जंपर होता है वहाँ पे हमको 5 वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं कुछ नहीं मिल रहा है, जबकि यहाँ पे 12 वोल्ट बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे जो एक रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है सिक्स फाइव सिक्स पिन का, वहाँ पे हम कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं और वहाँ पे 5 वोल्ट मिलना चाहिए। तो वहाँ पे 0 वोल्ट था और यहाँ पे कंटिन्यूटी देख सकते हैं यह बिल्कुल फुल शॉर्टिंग दे रहा है, जबकि यहाँ पे रीडिंग शो करना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप 0 ओम्स का रीडिंग दे रहा है। और इसका जो पैनल का वहाँ पे वहाँ पे भी शॉर्टिंग दे रहा है और इसका जो 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर है वहाँ पे शॉर्टिंग नहीं दे रहा है और इसके इनपुट में फुल शॉर्टिंग दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि इसका जो 3.3 वोल्ट के आगे का जो सेक्शन है वह बिल्कुल ओके कंडीशन में है और 5 वोल्ट का जो रेगुलेटर है वहाँ पे शॉर्टिंग दे रहा है। तो हो सकता है इसका जो प्रॉब्लम है वह 5 वोल्ट का जो रेगुलेटर है वही शॉर्ट होने के कारण यहाँ पे आगे वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 12 वोल्ट पे यहाँ पे हाई ओम्स दे रहा है और जबकि 5 वोल्ट के रेगुलेटर पे हम चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे लो ओम्स का रीडिंग शो कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे हमने इसको चेक कर लिया है। तो यहाँ पे हमको यह शॉर्टिंग दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस रेगुलेटर आईसी को हम बाहर निकाल लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे दूसरा मॉड्यूल यूज करेंगे। तो वह मॉड्यूल क्या है उसको जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आपको यह मॉड्यूल जो हम इसमें लगाने वाले हैं अगर आपको ख़रीदना है तो आप हमसे टेलीग्राम में मैसेज करेंगे तो हम आपको पार्ट प्रोवाइड करा देंगे। तो यहाँ पे हम इसको निकाल लेते हैं ब्लोअर की मदद से और उसके बाद हम वहाँ पे यह जो आईसी लगी हुई है उसकी नंबर भी हम आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा जो आईसी है वह बहुत ही अच्छे से निकल गया है और कहीं पे भी इसका इफ़ेक्ट नहीं पड़ा है। तो अब हम इसको निकालने के बाद कंटिन्यूटी टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखते हैं फाइव वोल्ट का जो यहाँ पे कॉइल है वहाँ पे देखते हैं अब हाई ओम्स का रीडिंग शो करने लगा है, जबकि यहाँ पे ज़ीरो ओम्स का रीडिंग शो कर रहा था। और यहाँ पे देखते हैं वन पॉइंट टू वोल्ट का जो रेगुलेटर है यहाँ पे अभी हीट होने के कारण यहाँ पे थोड़ा लो ओम्स हो गया है और यह धीरे धीरे इंक्रीज हो इंक्रीज होगा, यानी कि बढ़ेगा ही इसका ओम्स। तो यहाँ पे हमने रेगुलेटर को निकाला और जो हमारा शॉर्टिंग का इशू था वह सॉल्व हो गया। तो यहाँ पे आपको फाइव वोल्ट का जो रेगुलेटर है उसके स्थान पे आपके पास अगर सेम रेगुलेटर हो तो आप वहाँ पे लगा सकते हैं आईसी, नहीं तो आप यहाँ पे एक बक कन्वर्टर का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आईसी था हम उसको आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सिक्स लेग की आईसी है उसका नंबर आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं। हम इसको जूम करके दिखा दे रहे हैं आपको। तो यह आईसी जो है वह हमारे पास अवेलेबल नहीं था, तो यहाँ पे देख सकते हैं।
इसका नंबर आप नोट कर सकते हैं 4201। यहाँ पे ये रेगुलेटर आईसी लगा है। तो उसके स्थान पे हम इस तरह का बक कन्वर्टर का यूज कर सकते हैं, जो कि 3.3 वोल्ट, 5 वोल्ट और 12 वोल्ट के लिए मॉड्यूल है। और ये जो छोटा मॉड्यूल है यह 3 एम्पियर के लिए है, जिसमें आप 1.5, 1.2 वोल्ट से लेके वहाँ पे 5 वोल्ट तक ले सकते हैं। तो दोनों का यूज कर सकते हैं। तो हम आपको इस मॉड्यूल को किस तरह से कनेक्शन करना है आप, आपको इस वीडियो में बताएंगे। और जो हमारा छोटा वाला यह कन्वर्टर है, इस इसको आपको किस तरह से कनेक्शन करना है आपको हमारे चैनल पे वीडियो मिल जाएगा, उस उस पे हम डिटेल वीडियो बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे हमने इसका 12 वोल्ट का कनेक्शन कर दिया है, जो यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जैक लगाने के लिए दिया रहता है, वहाँ पे हम डायरेक्ट सोल्डरिंग कर दिए हैं। और इसके 5 वोल्ट का पॉइंट से हमने 5 वोल्ट का आउटपुट का कनेक्शन कर दिया है उसके कॉइल पे। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन किया और पावर देते ही यहाँ पे देख सकते हैं रेड लाइट भी आ गई है। और वोल्टेज हम चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं 4.9 वोल्ट। तो यहाँ पे हम आपके सामने रख देते हैं। तो यहाँ पे फिर से आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं 4.9 वोल्ट और इसका जो 1.2 वोल्ट था यहाँ पे देखते हैं यह भी बिल्कुल ओके है। और उसके बाद इसका जो 3.3 वोल्ट है उसको भी हम आपको चेक करके दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ देखते हैं 3.3 वोल्ट बिल्कुल ओके है। और इसका जो इनपुट वोल्ट है 5 वोल्ट, यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे भी ओके हो गया है। और इसका जो पैनल पे जो एल लगता है इसके जैक पे, वहाँ पे भी हम आपको वोल्टेज करके दिखाते हैं, क्योंकि यह टीवी स्टैंड बाई हो गया है। तो यहाँ यहाँ पे भी देखते हैं 4.9 वोल्ट आ गया है। तो यानी कि यह बोर्ड जो है वह बिल्कुल ओके हो गया है। ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे हम टीवी को एक बार चेक करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ देखते हैं हमने पावर दिया और रेड लाइट भी आ गया है और ऑटोमेटिक यह स्टैंड बाई रिलीज हो गया। तो यहाँ पे इसके डिस्प्ले पे हम आपको वीडियो भी चला के दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह इसका स्क्रीन बिल्कुल अच्छे से बन रहा है। और जो हमारा प्रॉब्लम था यह पावर सप्लाई था और वह छोटा सा जो एक रेगुलेटर आईसी लगी हुई थी 6 लेग की ये वाली, वो ख़राब था। तो ये दोनों चेंज करने से हमारा टीवी बिल्कुल ओके हो गया। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।